Hello friends, Jay Jinendra, welcome back to Archana ki Jain Rasoi. चलिए आज बनाते हैं एक समर स्पेशल रेसिपी, क्योंकि गर्मियों के इन दिनों मार्केट में कच्ची कैरियाँ बहुत ही इजीली अवेलेबल हो रही हैं। तो आज हम इन कच्ची कैरियों का साल भर तक के लिए टिकने वाला एकदम टेस्टी और आप यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट और बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आने वाला आम का जो मुरब्बा है थोड़ा सा अलग तरीके से सीखेंगे। टेस्टी होने के साथ साथ आम का ये मुरब्बा बहुत ही हेल्दी होता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ कच्ची केरियाँ ली है और आप देख सकते हैं इसके मैंने जो छिलके होते हैं इस तरह से निकाल कर रखे हैं। पहले मैंने इसे थोड़ी देर के लिए पानी में छोड़ दिया था ताकि ये तासीर में ठंडी हो जाए। अब देखिए साइड के गैस पर आप देख रहे हैं मैंने पानी गर्म होने के लिए सिम गैस पर रख दिया है। तब तक हमें एक काम करना है, ये जो छिली हुई कच्ची कैरिया कच्चे आम हैं इसे इस तरह से स्लाइस में काट लेते हैं, लंबे लंबे और बारीक बारीक स्लाइसेस में इस तरह से काट लेंगे। आप चाहें तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं बड़ी वाली कद्दूकसनी का यूज़ करके, लेकिन मैं इसके इस तरह से पतले पतले और लंबे लंबे स्लाइसेस काट रही हूँ। इससे आपका जो मुरब्बा है आ, कैंडी के सिमिलर बनेगा, जैसे कि आम की कैंडी होती है बिल्कुल वैसा बनेगा। तो बच्चे बहुत पसंद करेंगे इसे और चाहे तो ऐसे भी उठाकर खा सकते हैं या फिर खाने के साथ आप इसे कटोरी में लेकर भी खा सकते हैं। तो इस तरह से बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है, बनाने में भी आसान है और एक रेसिपी के साथ साथ आपके यहाँ पर दो रेसिपियाँ बनकर तैयार हो जाएगी। वो कैसे, ये भी मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। मतलब वो कहते हैं ना, आम के आम गुठलियों के दाम, बस वही वाली बात यहाँ पर आप देख पाएंगे। सो देखिए हमने कैरियों को इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। अब जो पानी हमने उबालने के लिए रख दिया था, इन कच्ची कैरियों को हमें डालना है इस पानी के अंदर। देखिए इसकी स्लाइसेस मैंने इस तरह से कर लिए हैं बड़े-बड़े। अब मैं इन्हें डाल देती हूँ उबले हुए इस पानी के अंदर और हमें इसे एकदम गलने नहीं देना है। जस्ट इसे चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे ताकि ये जो टुकड़े हैं कच्चे आम के अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब आप सोचेंगे कि ये जो मुरब्बा बनाने के लिए हम पानी का यूज़ कर रहे हैं तो कहीं ये मुरब्बा ख़राब ना हो जाए, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आप आगे देख सकते हैं इस पानी का हम इस मुरब्बे के लिए यूज़ नहीं करेंगे, इसका अलग से यूज़ होगा। तो देखिए चार पाँच मिनट बाद आप देख पाएंगे कि हमारे जो कैरी के टुकड़े हैं इस तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। बस इतने ही हमें सॉफ्ट करने हैं। चार से पाँच मिनट लगेंगे इसे इतना कुक होने के लिए। कैरियों के इन टुकड़ों को हमें बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है और बस अब इन्हें निकाल लेते हैं अलग से बर्तन में। देखिए ये जो पानी है ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाएगा, क्योंकि इस पानी के साथ हम बना रहे हैं आ, कच्चे कैरी का शरबत, या आप इसे आम पन्ना भी कह सकते हैं।
दोस्तों, इस चैनल पर मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग recipes लाती रहती हूँ, तो इन्हें सीखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और हाँ, बेल आइकॉन के ऑल बटन पर भी क्लिक करना है ताकि कोई भी recipes आपसे मिस नहीं होंगे। सो देखिए, अब कुक किए हुए इन गर्मा गर्म टुकड़ों के ऊपर ही हमें ऐड करनी है चीनी। तो चार आम लिए हैं मैंने और इसके ऊपर मतलब जितने आम के टुकड़े हैं उतनी ही चीनी हमें ऐड करनी है। तो अंदाजे से मैं उतनी ही चीनी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको अंदाज़ा नहीं आ रहा है तो टुकड़ों को नाप लीजिए और चीनी इसमें ऐड कर दीजिए। अब इसे छोड़ना है हमें करीबन आधे घंटे के लिए। आधे घंटे बाद आप देख पाएंगे कि जो चीनी है पानी में कन्वर्ट हो गई है, मतलब चीनी का यहाँ पर पानी हो गया है। अब चलिए इसे हमें कुक करना है। तो एक जिस बर्तन में हमें इसे कुक करना है उसमें मैं निकाल लेती हूँ और अब हमें इसके एक तार की चाशनी होने तक कुक करना है और इसे और भी हेल्दी और टेस्टी बनाने के लिए कुछ चीज़ें हमें इसके साथ ऐड करनी है। दोस्तों, वीडियो ख़त्म होने से पहले इस इंटरेस्टिंग और डिलीशियस रेसिपी के लिए एक लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और हाँ, आपके जो अनुभव हैं मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइए, क्योंकि मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है। तो चलिए, यहाँ पर हमने कुछ चीज़ें ली है, जैसे कि तीन मैंने दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, थोड़ा सा सैफरॉन यानी केसर और तीन ली है इलायची। और बस अब हमारा ये जो आम का मुरब्बा है तैयार होने के स्टेज पर है। इसकी जो चाशनी है वो भी मैं आपको किस कंसिस्टेंसी में बनानी है ये दिखाऊंगी। तो एक तार की चाशनी तैयार हो जाए तब हमें गैस को बंद करना है। तो पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दालचीनी के टुकड़े और क्रश की हुई तीन इलायची। सैफरॉन भी हमने इसमें ऐड कर दिया है ताकि उसका फ्लेवर और कलर भी आ जाए और उसके जो बेनिफिट्स हैं उसका भी लाभ उठा पाए। सो देखिए, थोड़ी सी चाशनी मैं आपको यहाँ पर उंगली में इस तरह से चेक करके दिखाती हूँ। इस तरह की एक तार की चाशनी बनने के बाद हम गैस को बंद करेंगे। इसे ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो ये जो आम के टुकड़े हैं हार्ड हो जाएंगे तो मुरब्बा खाने का बिल्कुल भी मज़ा नहीं आएगा। अब इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे। अगर चाशनी ज़्यादा पकती है तो आम के टुकड़े हार्ड हो जाते हैं, कम पकती हैं तो मुरब्बा जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो इसी तरह की एक तार की कंसिस्टेंसी में हम इसे बनाएंगे और बस अब इसे ठंडा होने देना है। अब जो पानी हमने आम के टुकड़ों को उबालने के बाद यहाँ पर साइड में रख दिया था उसका यूज़ यहाँ पर करेंगे। आम का पन्ना या फिर आप इसे कच्चे आम का शरबत भी कह सकते हैं इसे बनाने के लिए। और बिल्यू में दोस्तों बहुत ही स्वादिष्ट बनता है ये। तो इसे एक ग्लास में निकाल लेती हूँ और इसमें ऐड करूँगी स्वाद अनुसार चीनी। चीनी ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरा या शिकंजी मसाला भी ऐड कर सकते हैं और बिल्कुल स्वादिष्ट ऐसा हमारा आम पना या आम का शरबत यहाँ पर तैयार हो जाएगा। तो देखिए, हो गई ना आम के आम गुठलियों के दाम वाली बात। तो थोड़ा सा काला नमक और सादा नमक भी मैं इसमें ऐड करूँगी।
आप चाहें तो इस पानी को थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखकर ठंडा सर्व कर सकते हैं या फिर बर्फ़ के कुछ टुकड़े डालकर इसके ठंडक का मज़ा ले सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से आम के मुरब्बे के साथ साथ आपका आम पन्ना या आम का शरबत भी पीने के लिए तैयार है। अब इस आम के मुरब्बे को निकाल लेते हैं एक अलग से बर्तन बाउल के अंदर। और देखिए ठंडा होने के बाद ये जो चाशनी है हल्की सी फिर से गाढ़ी हो जाएगी, मतलब राइट कंसिस्टेंसी में आ जाएगी। तो आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ऐसा हमारा हेल्दी और टेस्टी आम का मुरब्बा बिल्कुल तैयार है। इस आम के मुरब्बे से अगर बच्चे खाते हैं तो उनकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है, बहुत ही हेल्दी होता है, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा। और चाहे तो इनमें से कुछ टुकड़ों को निकालकर आप एक दिन के लिए धूप में सुखाएंगे तो आपकी आम कैंडी भी तैयार हो जाएगी। तो चलिए फिर से मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।